चीचु कवा ने एक पीजा शौब के शुरुआत की आस पड़ोस में रहने वाले सभी पक्षी उसके पास आकर पीजा खरीद कर ले जाया करते इस तरह उसका बिसनस बहुत अच्छे से चल रहा था एक दिन चीचु कवा ने मन ही मन कहा यहां की पीजा बहुत ही स्वादिश्ट होती है सुपर टेस्ट होता है यूं वो सभी को बता रही थी दूसरी और चीचु ने कहा पीजा के ओर्डर्स ले लीजिए इस पर दूसरे कवे ने कहा रेट्स बहुत बढ़ गए हैं आप एक बार देख कर ओर्डर कर दीजिए यह कहने पर सभी ने मेन्यू में उसके दाम देखे दाम बहुत जादा बढ़ चुके थे अरे यह क्या इतने दाम बढ़ा दिये आपने पीजा के इस पर चीचु कावा को बहुत घुसा आया हर जगे तो यही रेट से शहर में इसी दाम में बिखते हैं आपको क्या लगता है कि शहर के दाम हमें नहीं पता हम कभी शहर गय नहीं हम सब जानते हैं टोनी ने भी अपनी नाराज की जताई यू बातो बातो में बात बहुत बढ़ गई तुम सभी को देख कर ही पता चल गया था तुम्हारे इतनी आउकात नहीं पीजा खाने की अब चलो निकलो इहां से टोनी को बहुत घुसा आया क्या कहा तुमने हमारी आउकात नहीं पीजा खाने की अगर तुम्हारी ही शॉप के सामने तुमसे भी बड़ा पीजा शॉप न खड़ा कर दिया न तो देखना ये कह कर वे सभी वहाँ से चले गए उसने कितना कुछ सुनाया हमें सच कहा हमें उससे भी बड़ा पीजा शॉप खड़ा करना होगा हाँ जिसके पास जितनी भी जमा पुंजी हो सब ले कर आना ऐसा तै कर वे सभी अपने अपने घर के लिए वापस लोटे फिर वे सभी अगले दिन इखटे हुए मेरे पास पचास हजार है मेरे पास भी पचास हजार है मेरे भी पचास मान लो यो उन तीनों ने बताया मेरे पास दो लाक रुपे हैं पर टोनी ने संदे हचताया अगर ऐसा है तो तुम्ही सारा मेंटेनिंस संभाल लेना हम भी तुम्हारी सहता करते रहेंगे ये कहकर उन सभी ने अपने पैसे जोड़ दिये चन घंटों में ही उन्होंने चीचु कवा की बराबरी में अपनी पीजा की शौप खड़ी की आईए दोस्तों आईए कम दाम में पीजा का स्वाद ले जाए यो हर किसी को वो आवाज देकर बताने लगी वहाँ से गुजर रहे सभी पक्षी चीचु कवा की पास ना जाकर टोनी के पास ही आ रहे थे अरे वाँ ये तो बहुत स्वादिष्ट है और वो भी कम दाम में यो पीजा की तारिफ कर सभी खाने लगे पर ये सब देख रही चीचु कवा इन सभी ने तो मेरी बैंड बजा दी है ये सोचकर वो अपना सर पकड़ कर बैठी थी इतने में उसका पती वहाँ पर आया अरे ओ भागवान फैदे की लालच में तुमने दाम बढ़ा दिये ग्राहकों के साथ बत्तमीजी से पेश आई अब देखो उनका कैसे चल रहा है बिजनस अब अपना काम राम भरो से मुझे डांटने से पहले उनका काम कैसे बंद किया जाई ये सोचो पती सोचने लगा बहुत हो गया आपका सोचना मैंने ही कुछ सोचा है आने वाले चार दिनों तक अपनी दुकान बंद रखेंगे उसके बाद क्या करना है मैं आपको बताती हूँ चीचू के कहने पर उसके पती ने हामी भरी और चार दिनों तक दुकान को बंद रखा उनकी दुकान को यू बंद देखकर डर कर भाग गए चार दिनों के बीतने के बाद पती पतनी टोनी के दुकान पर पहुंचे यूँ और देने पर टोनी ने हामी भरी और वो अंदर पीजा लाने गई टोनी ने दो चिकन पीजा बनागर उन्हें दे दिये उन दोनोंने पीजा खाते हुए अपने साथ लाए हुए जिंगुर उन पीजा पे रख दिया ची ची सबी कह रहे थे कि आपके आम बहुत स्वादिस्ट पीजा होता है इस तरह जिंगुर और कीरे डाल कर बनाते हो पीजा यू तमाशा कर उन्हें दिया हुआ पीजा फेग देती है आखेर आप इतना क्यों चिला रही है हमारी दुकान के सारी पीजाओं को क्यों फेग रहे हो आप पहले वज़े बताए इसके बाद आप चाहे जो भी करना चाहो हम आपको नहीं रोकेंगे क्या आप इस तरह पीजा जिंगुर और कीड़े डाल कर देते हो सिर्फ मेरे पीजा में ही नहीं मेरे पती के पीजा में भी आया है ये कहकर पीजा दिखाने लगी वो सोच में पढ़ गई कि आखिर जिंगुर कहां से आये होंगे ऐसे बुत बनकर क्या खड़ी है ये सब आपके लापरवाही की वज़े से हुआ है सभी बक्षियां ये देख रही थी टोनी बहुत उदास हो रही थी एह भगवान ये सब क्या हो गया मेरे दोस्त कहा है इस समय उन्हें होना चाहिए था ये सोचकर वो बहुत दुखी हो रही थी इतने में मही, लूसी और छोटू दोता वहां पर आए आ गए, आप कहीं इंतजार था ये कहते हुए वो सारी बात बताने लगी अच्छा, तो क्या आप मेरे साथ चल कर सिस्टम में एक बार देखेगी लूसी ने कंप्यूटर खोल कर उन्हें बताया कि किस तरह कि किस तरह चीचु कवा ने चाला किसे जिंगुर पीजा में रखा ये सब सीसी टीवे में रेकॉर्ड हुआ था चीचु कवा की बोलती बंध हो गई थी शर्म से उसका सर जुग गया हमारी मान हानी के नुकसान पर तुम्हें में अंदर करवा सकती हूँ मही के ये कहने पर चीचु कवा का पती घबरा गया ऐसा मत किजिए हमें छोड़ दो हमाइंद ऐसा नहीं करेंगे इस तरह वो विंती करने लगा पर चीचु कवा बिना कुछ कहे चुपचाप खड़ी थी पर तुम्हारी पत्नी तो कुछ नहीं कह रही यो उनकी धमकी सुनकर वे दोनों बिना कुछ कहे वहां से चले गए पता है मैं कितना गपरा गई थी मैं तो भूल ही गई थी कि हमने CC कैमेरा लगाया है मैं जानती थी यहां एसा कुछ हो सकता है इसलिए पहले से ही मैं बिना बताय CC कैमेरा लगवा दिया मही की इस सोच पर टोनी ने उसकी तारिफ की हाँ पर हम उसे माफ कर देते हैं भूल जाते हैं जो हुआ जब तक हम उस पर केस नहीं करेंगे वो सुधरने वाली नहीं ये सोचकर उन सभी ने चीचु कवा पर केस कर दिया मान हानी के बदले में चीचु कवा को पूरे 10 लाख रुपे देने पड़े उस गाउ में इतनी बदनामी होने के बाद चीचु कवा और उसके पती गाउ छोड़ कर कहीं और चले गए ज़्यादा मुनाफिकी आसना रखकर इन चारों दोस्तों ने अपने बिजनस को आगे बढ़ाया वो एक सुन्दर सा गाउ था वहाँ पर टोनी नाम की गउरया एक पेड़ पर अपना सुन्दर सा गोसला बना कर अपने पती के साथ रहा कर दी थी वो अपने पती के साथ खुशाल जीवन बिता रही थी एक दिन उनकी सहली मही चिल उन दोनों से मिलने आई चील ने टोनी से पूछा टोनी कैसी हो तुम बड़े तिनों बाद मिल रही हूं तुमसे हाँ मैं बिलकुल ठीक हूँ तुम कैसी हो और घर पर सब ठीक है ना तुम्हारे पती और बच्चे चील ने उससे कहा हाँ घर पर सब कुशल बंगल है और तुम बताओ खुशकबरी कब सुनाओगी इस पर टोनी शर्माते हुए बोली आहां बहुत चल सुनाओगी कुश देर योही बात करने के बाद मही वहाँ से चली गई कुश दिन योही बीते टोनी मा बनने वाली थी इसलिए उसका बती उसका बहुत ध्यान रखने लगा पर उन्ही दिनों में किसी जरूरी काम से उसके बती को बाहर जाना पड़ा वो अपनी सहली मही चिल के पास गया और दूस मुझे किसी काम से बाहर जाना पड़ रहा है कुछ मैंनों तक लोटकर नहीं आ पाऊंगा वैसे तुम्हारे बती भी काम से बाहर गए है ना तुप क्यों न तुम टोनी के साथ रह लो उसे भी अच्छा लगेगा हाँ हाँ क्यों नहीं ऐसा ही करूंगी चील के ये कहने पर गोरया के बती ने राहत की सांस ली उस दिन से चील टोनी गोरया के साथ ही रहने लगी, कुछ महीने बीटे, टोनी गोरया ने कुछ अंडे दिये थे, उन अंडों को टोनी गोरया जतन से रखा करती थी, पर टोनी मन ही मन सूचा करती, भले ही कितने ही अच्छे दोस क्यों न हो, पर मुझे सावधानी बरतनी कहीं मेरे बच्चों के अंडे से निकलने के बाद ये उन्हें ले करना जाए ये सोचकर टोनी को रिया हर समय मही पर नजर रखा करती योही कुछ दिन बीते एक दिन उनके सहली लूसी कबुदर उनके पास आई वो बहुत घबराई हुई सी थी दोस्त चलो नो जल्दी मेरे साथ छोटु को प्रसव वेदनाएं हो रही है घबराई हुई टोनी ने कहा दोस्त मेरे बच्चों का ध्यान रखना उनके बाहर निकलने का समय हो रहा है मैं अभी लोटती हूँ ये कहकर टोनी गोरेया लूसी के साथ वहाँ से चली गई मही चिल उन अंडों का बहुत ध्यान रख रही थी अचानक चिल ने ध्यान से रेखा तो उस खौसले में बहुत सारी चिंतियां आ रही थी और वो चिंतियां अंडों को नुकसान पहुचा रही थी उन्हें वहाँ से भगाने के लिए मही चिल ने अपने पंक फड़़़ाने शुरू किये ठीक उसी समय टोनी के बचे अंडों से बहार निकले अरे अरे कितनी सारी चिंतियां है कुछ देर तुम्हें यहां से कहीं और ले चलती हूँ उनका भला चाहकर मही चिल उन दोनों बचों को अपने घौसले ले गई वो जब एक एक कर दोनों बचों को ले जा रही थी तब चीचु कवा ने उसे देखा हे भगवान टोनी के घर पर रहते हुए भी यह मही उसी के बचों को कुरूरता से ले जा रही है आखिर कोई इतना दृष्ट कैसे हो सकता है अपने ही दोस्त के बचों को ले जा कर भला उने मार कर कैसे खा सकता है यह मन ही मन सोच रही थी चीचु कवा उससे रहा नहीं गया और वो टोनी को ढूणने बाहर निकली दोस्त तुम गई कहा थी टोनी खुश होते हुए बूली चोटो को प्रसव वेदनाए हो रही थी अब वो बहुत खुश है सब कुछ अच्छे से निपड़ गया उसकी खुशी की परवाह करते हुए तुम अपने खुद के बच्चों को ही भूल गई तुम्हारे बच्चों को तुम्हारे घर पर रहने वाली चील ही उठा कर ले गई ये बात जानते ही टोनी रो पड़ी है भगवान ये मुझ से कैसी गलती हो गई मैंने खुद अपने हाथों से अपने बच्चों को मौत के मूध हकिल दिया है भगवान यो रोते हुई तुरन टोनी अपने घंसले पर पहुंची तो देखा वहाँ पर बाकी अंडे और बच्चे नहीं थे सिर्फ एक अंडा बचा था खुची समय में उस अंडे से बच्चा बाहर निकला टोनी ने रोते हुए उसे अपने सीने से लगाया और अपने पंखों में छुपा कर रखा तभी वहाँ पर मही चील भी वापस लटी दुरुष्ट कही कि तुम मेरे ही बच्चे को खा गई तुम्हें यह रखना मेरी गलती थी तो मैं मर जाना चाहिए यो मन मानी उसे कहे जा रही थी मही ने रोते हुए उसे कहा दोस्त ये तुम क्या कहे जा रही हो मैं भला तुम्हारे बच्चों को क्यों मारूंगी तो फिर क्या किया है मेरे बच्चों के साथ सच बताओ यहाँ बहुत सारी चीनतिया काट रही थी उन्हें इसलिए उन्हें सुरक्षित जगल ले कर गई हूँ चलो मेरे साथ में दिखाती हूँ ये कहकर तुरंट उसे अपने साथ उन बच्चों के पास ले गई अपने बच्चों को सुरक्षित देखकर टोनी का मन भराया उसने अपने बच्चों को सीने से लगाया और रोने लगी दोस्त मुझे माफ कर दो मुझसे बहुत बड़ी गलती हो गई मुझे चीचु कवा ने कहा था कि उसने तुम्हें बच्चों को ले जाते हुए देखा ये कहकर वो पच्टा रही थी किसी के बातों में आकर मुझे पर शक करना मुझे अच्छा नहीं लगा तुम्हारे बच्चे मेरे बच्चों के समान ही होंगे न बहला मैं उन्हें मार कर क्यों खाऊंगी दोस्त मुझे माफ कर दो मैंने तुम्हें बहुत गलत समझा मैंने तुम पर सिर्फ शक ही नहीं किया तुम्हारा अपमान भी किया है खेर कोई बात नहीं इतने अच्छे मौके पर भला ये सारी बाती क्यों तुम अपने बच्चों का अच्छे से ध्यान रखना मैं चलती हूँ ये कहकर मही चिल वहां से चली गई ये मैंने क्या कर दिया जाने अंजाने मही चिल का दिल दुखारा मैंने चीचों के बातों पर भरोजा कर इस पर शक किया किसी और की बातों पर भरोजा कर हमें निर्णे नहीं लेना चाहिए मैंने उससे कितनी कटो बाते कही मैं चाहा कर भी उन्हें वापस नहीं ले सकती ये सोचकर टोनी दुखी होने लगी योही कुछ दिन बीते बीती बातों को भूल कर मही टोनी से मिलने आई तबी चीचु भी वहाँ पर आई और उसने कहा मुझसे उस दिन बहुत बड़ी गलत फैमी हो गई थी यही बात मैंने टोनी से कही और उसने तुम्हारा अपमान किया मुझे माफ कर दो मैं उस बात को बहुत पहले भूल चुकी हूँ तुम दोनों अब भी उसे ही याद कर रहे हो रात गई बात गई भूल जाओ अब उसकी बाते सुन चीचुकवा बहुत खुश हुई तुम्हारी बातों से तुम्हारे नेक दिल का पता चलता है जो भी तुम्हारे मन को अच्छे से जान गया वो तुम्हारी दोस्ती को कभी खोना नहीं चाहेगा हाँ दोस्ट, तुम ही मेरे पहली और अच्छी दोस्ट हो मैं ये सोच कर दुगी हूँ कि मेरे पती से पहले मैंने तुमसे दोस्टी क्यों नहीं की इस पर मही चिलने कहा हाँ तो अब भी देर कहा हुई है अब से हमेशा के लिए हम अच्छे दोस्त बने रहेंगे इस बात पर सभी खुशो कर हसने लगे